राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं माबंधों संसकार की बाते चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज मैं अपनी वीडियो में आपको बताने जा रहे हूं इंदरा एकाशी कब है बंधों इंदरा एकाशी जो की आश्विन मास्क के श्राग पक्ष में आती है कब है बंधों यदि आपने यूट्यूब चैनल संसकार की बाते अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जिरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की जानकारी सबसे पहले हो सकी बंधों वीडियो को पूरी सुनने के बाद कमेंट भोक्स में राधे राधे आवश्ये लिखें बंधों श्राग पक्ष में आने वाली इंद्रा एकाशी का पुन्य यदि पित्रों को समर्पित किया जाए तो पुर्वजा को स्वरक की प्राप बताया था पित्रपक्ष में आने वाली इंद्रा एकाशी 2022 में 21 सितंबर को है वैसे तो हिंदू धरम में सभी एकाशियों का बहुत महातु है लेकिन इंद्रा एकाशी पित्रपक्ष में पड़ती है इसलिए इसका महात बहुत अधिक बढ़ जाता है इस दिन किये गए पूजन पार से पित्रों को स्वरत की प्राप्ति होती है बंधों आश्वीन महा के क्रिशन पक्ष का यह एकाशी व्रत भगवान विश्नु को स्मर्पित है मनुष्य इस दिन एकाशी का व्रत रखते हुए शीहरी और मान लक्ष्मी की पूजा अर्चना करते हैं इंद्रा एकाशी व्रत रखने से पित्रों को यमलोक से मुक्ति मिलती है श्राद पक्ष में आने वाली इंद्रा एकाशी का पुन्य यदि पित्रों को स्मर्पित किया जाए तो पुर्वजों को अर्थात पित्रों को स्वरक्की प्राप्ति होती है और पित्र आपको अश्रवात द ले तो उनके पित्त होंगे और जल्द ही तुम्हारे शादी के योग बनेंगे और यदि किसी को नोक्री नहीं मिल पा रही तो वे भी इंद्रा एकार शिवरत करें और अपने पित्रों को समर्पित कर दें ऐसा करने से नोक्री में आने वाली बाधा दूर होगी इस प्रकार यदि किसी का भी कोई काम नहीं बन पा रहा है या फिर वेपार में घाटा हो रहा है या रुपईये आते तो हैं प्रंदू बरकत नहीं होती तो भी सभी इंद्रा एकार शिवरत करें और वरत का फल अपने पुर्वजों को दें देखना कैसे आपके घर में बरकत शुरू हो जाएगी और आपके वेपार बढ़ने लगेंगे उनती करने लगेंगे राजा इंद्र सेन ने इस वरत को किया नारत मुनी ने उन्हें इस एकाशी का महत बताया था बंधों हिंदू पंचांक के अनुसार एकाशी तिथी 20 सितंबर 2022 को रात त्री 9 बच कर 26 मिनट से शुरू होकर 21 सितंबर को रात 11 बच कर 34 मिनट सक रहेगी उद्यात तिथी के कारण इंद्रा एकाशी वरत 21 सितंबर को रखा जाएगा वरत का पारण 22 सितंबर को होगा एक कथा के अनुसार सत्यूग में महिश्मदी नामक राज्य में राजा इंद्रसेन का राय था भगवान विश्णु का वे बहुत अधिक उपा सक था नारत से राजा इंद्रसेन को उनके पिता का संदेश मिला कि पुर्व जनम में किसी गलती के कारण भी यमलोक में है ऐसे में यमलोक से मुक्ति के लिए उनके बेटे को इंद्रा एकाशी का वरत रखना होगा तब इंदसेन नारची से एकाशी व्रत के बारे में पूछा तब नारची ने कहा एकाशी तिथी से पुर्व दश्मी को पित्रों का शुराद करने के बाद एकाशी व्रत का संकल्प ले नारत मुने ने कहा इस वरत के रखने से तुम्हारे पिता को मुक्ष की प्राप्ति होगी राजा इंदसेन ने नारत के बताए अनुसार इंद्रा एकाशी का वरत किया जिसके पुन्य से उनके पिता को मुक्ष की प्राप्ति हुई एकाश्षी के पुन्य प्रभाव से राजा इंदसेन को बैकुंट की प्राप्ति हुई बंधों जो भी कोई एकाश्षी का व्रत करते हैं या नहीं भी करते तो वे एकाश्षी व्रत कथा आवश्चे सुने आसाथी एकाश्शी के दिन कुछ नियुमों का पालन करें बंधो एकाश्शी के दिन चावल फूल कर ना खाए मासा हार शराप का सेवन ना करें बंधो एकाश्शी के दिन किसी का भी दिल ना दुखाएं किसी की निंदा ना करें एकाश्ची के दिन ब्रह्म चरे का पालन करें और भगवान विश्नु और लक्षमी जी की पूरन विधी विधान के साथ पूजा अर्चना करें रात्री जागरन आवश्य करें बंधों देखना कैसे आपके पित्र स्रिप्त होंगे और आपको पूरन आशिरवाद प्रदान करेंगे और आपके कारें बंते चले जाएंगे बंधों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करने के साथ साथ शेयर अवश्य करना भजमन नारायन नारायन हरी हरी शीमन नारायन नारायन हरी हरी राधे राधे चेश्य क्रिश्ना